सर्फेक्टेंट की चार टाइप्स में से सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली टाइप जो है हमारे पास वो है Anionic Surfactant. Anionic Surfactant के जो पोलर पार्ट होता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है और जो उसका न्यूट्रलाइजिंग पार्ट होता है वो सॉल्यूशन में डिस्पर्स हो जाता है। ठीक है, अब Anionic Surfactants की फर्दर चार टाइप्स हैं हमारे पास, carboxylates, sulphates, sulphonates and phosphates. ठीक है, ये उनके कुछ जनरल फार्मूलाज हैं जो हमने यहाँ पे मेंशन किए हैं। अल्काइल रेडिकल जो होता है, हाइड्रोकार्बन की पूरी एक चेन लगी हुई होती है जो कि उसका नॉन पोलर पार्ट होता है, जो टेल होती है, और इसका जो पोलर पार्ट होता है कार्बोक्सिलेट्स में वो एक तरह का कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है। ठीक है, जो कि आयोनाइज हुआ हुआ होता है। अगर इसको किसी भी तरह का एसिडिक मीडियम मिलता है किसी भी Anionic Surfactant को, तो उनकी प्रोटोनेशन हो जाएगी और ये डीएक्टिवेट हो जाएंगे। इनको एक्टिवेट रखने के लिए आपको हर हाल में इसको एसिडिक मीडियम से बचाना होता है सारे ही केसेस में। ठीक है, तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट टाइप जो है हमारे पास Anionic Surfactant की वो है कार्बोक्सिलेट्स। उसके बारे में समझते हैं। कार्बोक्सिलेट्स का synthesis कैसे किया जाता है इसको और से समझिएगा। कार्बोक्सिलेट्स बेस्ड जो हमारे पास Anionic Surfactants हैं उन्हें सोप्स भी कहा जाता है। ये किसी भी ऑयल या फैटी एसिड की सपोनिफिकेशन से बनाए जाते हैं। ऑयल या फैट्स को केमिकली हम क्या कहते हैं, triglycerides of fatty acid. Basically fatty acid के ग्लिसरीन के साथ जो एस्टर्स होते हैं उनको हम ट्राइग्लिसराइड कह रहे होते हैं। ठीक है, इसी तरीके से जब आप इसको आप किसी भी स्ट्रॉन्ग बेस से ट्रीट करेंगे तो ये स्ट्रॉन्ग बेस क्या करेगा, इसकी हाइड्रोलिसिस करेगा और इसको, अ, फैटी एसिड के सॉल्ट में कन्वर्ट कर देगा। तो सोडियम अल्केनोइड्स जो हमारे पास बन रहे होते हैं ये हमारे पास वो सर्फेक्टेंट है जिसकी हम बात कर रहे हैं, कार्बोक्सिलेट्स की। ठीक है, एक मोल फैट का या ऑयल का आप इसको अगर कन्वर्ट करें सपोनिफिकेशन के थ्रू तो हमारे पास तीन मोल सोप के बन रहे होते हैं और हमारे पास एक बाय प्रोडक्ट भी बन रहा होता है जो कि ग्लिसरीन कहलाता है। इशू इसके साथ सबसे बड़ा ये है कि हार्ड वाटर में काम नहीं कर सकता, क्योंकि हार्ड वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम जो कि डाइवैलेंट कैटाइन्स होते हैं जिसकी, अ, चार्ज डेंसिटी भी ज़्यादा होती है, ज़ाहिर है वो उसके साथ आयनाइज होके इसको प्रेसिपिटेट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, हैवी कर देते हैं, इसकी वजह से प्रेसिपिटेट आउट हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा चीपेस्ट भी यही होते हैं, बायोडिग्रेडेबल भी होते हैं और इनकी टॉक्सिसिटी भी लो होती है। सेकंड मोस्ट यूज़फुल टाइप हमारे पास Anionic Surfactant की होती है सल्फेट्स। इन सल्फेट्स को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, किसी भी लॉन्ग चेन अल्कोहल को, जिसे हम फैटी अल्कोहल भी कहते हैं, उसका रिएक्शन हम कराते हैं सल्फ्यूरिक एसिड से। स्टेरिफिकेशन का रिएक्शन होता है और वाटर निकल जाता है और हमारे पास ये एक तरह का एसिडिक कंपाउंड जनरेट होता है। बज़ाहिर अभी तो ये एक तरह का सर्फेक्टेंट नहीं है क्योंकि आयनाइज़ नहीं हो सकता है। इसको आयनाइज़ करने के लिए कम्प्लीटली आयनिक कंपाउंड में कन्वर्ट करने के लिए हम इसका रिएक्शन कराते हैं किसी भी अल्कली मेटल के बेस से, जिसकी वजह से इसका जो एसिडिक पार्ट है वो आयनाइज हो जाता है, आयनिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा और ये हमारे पास सल्फेट सर्फेक्टेंट्स रेडी हो जाते हैं। अच्छा, ये तो हमारे पास लेबॉर्ट्री प्रिपरेशन होती है, लेकिन बल्क के ऊपर अगर हम ये चीज़ प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं तो सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन कराना कंपैरेटिवली थोड़ा ख़तरनाक होता है। लिहाजा हम इसका रिएक्शन किससे कराते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन से कराते हैं, जिसकी वजह से ये कंपाउंड जनरेट होते हैं। अच्छा, लेकिन इसके अंदर भी हमारे पास एक इशू है, वो वाला इशू नहीं होता जो का जो कार्बोनेट्स के अंदर होता है कि वो हार्ड वाटर में काम नहीं करते, वो इशू इसमें रिजॉल्व हो चुका है। लेकिन दूसरा इशू हमारे पास क्या है कि अगर हम इसे हल्का सा भी एसिडिक मीडियम देंगे तो क्या होगा, इसका ये ऑक्सीजन कार्बन वाला जो बॉन्ड है वो एक तरह से हाइड्रोलाइज हो जाएगा और हमें वापस से सल्फ्यूरिक एसिड मिल जाएगा। मतलब ये सर्फेक्टेंट ख़त्म हो सकते हैं एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस के थ्रू, ठीक है, जिसकी वजह से फिर हमारे पास दूसरी टाइप है सल्फोनेट्स की। इसको रिप्लेस करने के लिए हमने फिर सल्फोनेट सर्फेक्टेंट्स की टाइप्स जनरेट की। टाइप हमारे पास Anionic Surfactants की होती है सल्फोनेट्स। अच्छा, सल्फेट्स के अंदर जो इशू आ रहा था कि वो एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइज हो जाते हैं, वो इशू इसके अंदर नहीं आता। इस वजह से नहीं आता क्योंकि कार्बन का बॉन्ड डायरेक्टली सल्फ़र से बना हुआ होता है, ठीक है, ज़्यादा पोलैरिटी नहीं है तो वो हाइड्रोलाइज भी नहीं हो सकता क्योंकि उसकी रिएक्टिविटी कम होती है, ठीक है। अब हमारे पास सल्फोनेट्स की भी बहुत सारी टाइप्स हैं, जिसमें मोस्ट कॉमन टाइप हमारे पास होती है सोडियम अल्काइल अराइल सल्फोनेट्स, जो कि मोस्ट कॉमन टाइप है। इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किसी भी अल्काइल बेंजीन का रिएक्शन हम किससे कराते हैं, सल्फ़र ट्राइऑक्साइड से कराते हैं, ताकि हमारे पास क्या बन जाए, सल्फोनेट बेस्ड सर्फेक्टेंट बन जाए, ठीक है। अब इस रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, सल्फोनेशन कहते हैं। ये वही सल्फोनेशन रिएक्शन है जिसके अंदर हम बेंजीन की सल्फोनेशन कराते थे। इसी तरह से अल्काइल अराइल की या अल्काइल बेंजीन की हम सल्फोनेशन कराते हैं फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड की मौजूदगी में। क्योंकि अल्काइल एक तरह का ऑर्थो पैरा डायरेक्टर है तो हमारे पास दो प्रोडक्ट्स बनेंगे, ऑर्थो प्रोडक्ट और पैरा प्रोडक्ट, जो कि दोनों एक तरह के एसिडिक नेचर के हैं। ज़ाहिर है हमें इसके अंदर आयनिक कैरेक्टर इंक्रीज़ करना है, लिहाजा हम इसकी न्यूट्रलाइजेशन करा देंगे ताकि आयनिक कैरेक्टर इनका इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है। तो ये हमारे पास मोस्ट यूज़फुल और मोस्ट कॉमन टाइप है, लेकिन इसका डिसएडवांटेज क्या होता है कि स्किन फ्रेंडली नहीं होते, ठीक है। इनको हम एल ए बी एस भी कहते हैं, लीनियर अल्काइल बेंजीन सल्फोनेट्स। अच्छा, ये इसके अलावा भी फिर हमारे पास सल्फोनेट्स की फर्दर टाइप्स भी हैं। पैराफिन सल्फोनेट्स भी होते हैं जिसके अंदर अल्काइल को डायरेक्टली हम सल्फोनेट से कन्वर्ट कनेक्ट कर देते हैं। उसका रिएक्शन कराने के लिए हम क्या करते हैं, अल्केन को, किसी भी लॉन्ग चेन अल्केन को, क्योंकि पैराफिन अल्केन को ही कहा जाता है, किसी भी अल्केन का रिएक्शन हम सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कराते हैं in the presence of UV light या फिर गैमा रेस।
तो रिएक्शन हो जाता है और हमारे पास क्या बन जाता है, अल्काइल सल्फोनिक एसिड बन जाता है। इसको न्यूट्रलाइज कराते हैं हम एन के साथ ताकि क्या बन जाए, ये अल्काइल सोडियम अल्काइल सल्फोनेट बन जाए। लीनियर अल्काइल बेंजीन सल्फोनेट में हमारे पास स्किन फ्रेंडली ना होने का जो इशू आ रहा था उसको रिजॉल्व करने के लिए फिर हम लोगों ने क्या बनाया, अल्फ़ा ओलेफिन सल्फोनेट बनाया, जिसके अंदर हमारे पास क्या होता है, उसको सिंथेसाइज करने के लिए हम लीनियर अल्फ़ा ओलेफिन का रिएक्शन कराते हैं सल्फोनेशन का, जिसके थ्रू हमारे पास सी एच थ्री ग्रुप के ऊपर क्या आ जाता है, सल्फोनिक एसिड ग्रुप आ जाता है। अच्छा, लीनियर अल्फ़ा ओलेफिन क्या होते हैं, ये एक तरह के लीनियर लॉन्ग चेन अल्कीन्स होते हैं जिनके सेकंड और थर्ड कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड आ रहा होता है, ठीक है। अच्छा, ये रिएक्शन जब हम करेंगे तो हमारे पास दो साइड प्रोडक्ट्स भी जनरेट होते हैं जिसके अंदर हाइड्रोक्सिल ग्रुप आ जाता है इसका डबल बॉन्ड ब्रेक होने की वजह से। इन प्रेजेंस ऑफ स्टीम या वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ भी रिएक्शन हो रहा होता है, एडिशन रिएक्शन की वजह से वो पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और हाइड्रोक्सिल ग्रुप जनरेट हो सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हमारे पास ये कंपाउंड जनरेट होता है और थर्टी परसेंट हमारे पास ये कंपाउंड जनरेट हो रहे होते हैं। अच्छा, ज़ाहिर है हमारे पास एक तरह का सल्फोनिक एसिड ग्रुप लगा हुआ है, इसका आयनिक कैरेक्टर बढ़ाने के लिए हम इसका रिएक्शन किससे कराते हैं, एन ए ओ एच से करा देते हैं ताकि आयनिक कैरेक्टर इंक्रीज़ हो जाए और ये Anionic Surfactants में कन्वर्ट हो जाए। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे पास एक और टाइप है सल्फोनेट्स की, जिसे हम कहते हैं सल्फोसुसिनेट्स। सल्फोसुसिनेट्स बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सुसिनिक एसिड का रिएक्शन कराते हैं, एक तरह से उसकी एस्टेरिफिकेशन कराते हैं। किस चीज़ से एस्टेरिफिकेशन कराते हैं, लॉन्ग चेन अल्कोहल से इसकी एस्टेरिफिकेशन कराते हैं। अब यहाँ पर दो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप हैं, या तो सिर्फ एक ग्रुप के ऊपर किसी भी एक ग्रुप के ऊपर जाके एस्टेरिफिकेशन हो जाए जिसकी वजह से मोनो एस्टर्स बन सकते हैं, या फिर दोनों पर एस्टेरिफिकेशन हो जाए जिसकी वजह से डाई एस्टर्स बन सकते हैं। तो वो दोनों ही तरह के हमारे पास sulphonic acid sulphonate based surfactants होते हैं, ठीक है। अब जाहिर है इसके अंदर सल्फोनेट ग्रुप यहाँ पर है, इसकी आयनिक कैरेक्टर बढ़ाने के लिए इसका भी हम क्या कर सकते हैं, एन ए ओ एच से रिएक्शन करा सकते हैं ताकि इसका आयनिक कैरेक्टर इंक्रीज़ हो जाए। लेकिन इसके अंदर फिर दो चेन्स आएंगी इन केस अगर ये डाई एस्टर बन रहा है, और अगर मोनो एस्टर बन रहा है तो हमारे पास इसमें एक चेन आएगी, ठीक है। तो जिसकी वजह से इसकी प्रॉपर्टीज़ वेरी कर सकती हैं based on number of tails it contains. Surfactant की चौथी टाइप हमारे पास जो है वो है फॉस्फेट्स, ठीक है। फॉस्फेट्स बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, किसी भी अल्कोहल का रिएक्शन फास्फोरस पेंटॉक्साइड से कराते हैं या फिर किसी भी अल्काइल ईथर अल्कोहल का रिएक्शन पेंट फास्फोरस पेंटॉक्साइड से कराते हैं। दोनों ही केसेस में हमारे पास अलग-अलग तरह के फॉस्फेट बनते हैं। जो अल्काइल फॉस्फेट होते हैं कंपैरेटिवली लेस सॉल्यूबल होते हैं, वहीं अगर हम अल्काइल ईथर फॉस्फेट्स की बात करें तो due to high polarity and partial positive and negative charges इसकी सॉल्यूबिलिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है। अच्छा, इसके अंदर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है समझिएगा और से कि हमारे पास फास्फोरस के एस्टर्स तीन जगहों पे बन सकते हैं। स्ट्रक्चर के लिहाज से हमें यही नज़र आ रहा है कि या तो यहाँ पे अटैच हो सकता है ये अल्काइल, या फिर यहाँ, या फिर यहाँ, ठीक है। तीन जगहों पर लग सकते हैं, लेकिन due due to steric hindrance हमारे पास मैक्सिमम दो पॉसिबल जगहों पर लगते हैं, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, मिनिमम एक और मैक्सिमम दो, जिसकी वजह से नंबर ऑफ़ टेल्स वेरी करती हैं। अगर हम मोनो एस्टर बना रहे हैं इसके तो एक ही टेल होगी, अगर हम डाई एस्टर बना रहे हैं तो दो टेल होंगी। उन टेल नंबर ऑफ़ टेल्स की बेसिस पर भी इसकी पोलैरिटी और इसकी प्रॉपर्टीज़ वेरी करेंगी। और इनका इस्तेमाल ज़्यादातर मेटेलिक इंडस्ट्रीज़ में हो रहा होता है because of its anti corrosive properties.